बाईं ओर से कोण मापक का निरीक्षण करना शुरू करें। हर एक छोटी रेखा पर शून्य से आगे की संख्या दर्शाई गई है। हर दसवीं पंक्ति एक लंबी रेखा है। इस प्रकार विभाजनों को शून्य, दस, बीस से 180 तक चिन्हित किया जाता है। अब दाएँ से बाईं ओर देखें। संख्याओं को शून्य से 180 तक अंकित किया जाता है। संख्या 90 मध्य कोण मापक के मध्य में है। इसे एक सीधी रेखा के द्वारा दर्शाया गया है। यह वे ही संख्याएँ हैं जो हमें किसी भी कोण को नापने में मदद करती है। कोण के नाप के अनुसार उसे नाम दिया जाता है। आइए अब कोण मापक को ऊपर बताए गए हर कोण पर रखकर उन्हें नापते हैं। याद रखना, हमेशा कोण मापक की क्षैतिज रेखा का केंद्र बिंदु कोण के शीर्ष बिंदु पर रखें। सभी कोणों का नाप डिग्री में लिखा जाता है और इसका प्रतीक है। आइए हम कोण मापक की संदर्भ रेखा और कोण की क्षैतिज भुजा को एक दूसरे के साथ मिलाते हैं। कोण मापक के केंद्र और कोण के शीर्ष बिंदु को आपस में मिलाइए। कोण की लंबवत भुजा और कोण मापक की खड़ी रेखा भी मेल खानी चाहिए। अब लंबवत रेखा के शीर्ष पर संख्या को पढ़ते हैं। यह 90 है, अतः इस कोण का माप 90 अंश है। कोण दाहिनी से खुला होता है, इसी कारण हम कोण मापक की मध्य रेखा के दाईं ओर से नाप को पढ़ सकते हैं। यदि वही कोण बाईं ओर से खुला है तो हम नाप को कोण मापक की मध्य रेखा के बाईं ओर से पढ़ सकते हैं। नाप दोनों ओर से समान होगा। यदि ऊपरी भुजा की रेखा कोण मापक की रेखा तक नहीं पहुँचती है तो आप रेखा की लंबाई को बढ़ा सकते हैं। याद रखें कि रेखा का विस्तार करने पर भी कोण का नाप नहीं बदलता है। कोई भी कोण जिसका नाप 90 डिग्री होता है उसे समकोण कहा जाता है। न्यून कोण। आइए हम कोण मापक की संदर्भ रेखा और कोण की क्षैतिज भुज को एक दूसरे से मिलाते हैं। कोण मापक के मध्य बिंदु और कोण के शीर्ष बिंदु को आपस में मिलाइए। अब कोण की दूसरी भुजा देखें। कोण मापक यह एक संख्या दर्शा रहा है जो 90 डिग्री की दाईं ओर है। कोण मापक के संदर्भ रेखा से मेल खाती हुई कोण की भुजा दाईं ओर फैली हुई है, अतः हम कोण मापक की मध्य रेखा के दाईं ओर से नाप पढ़ सकते हैं। आइए कोण की भुजा द्वारा दर्शाई गई इस संख्या को पढ़ते हैं। यह 50 है, अतः इस कोण का माप 50 अंश है। संदर्भ रेखा से मेल खाती हुई कोण की भुजा बाईं ओर फैली हुई है। हम कोण मापक की मध्य रेखा की बाईं ओर से नाप पढ़ सकते हैं। समान कोण को उल्टा करके यहाँ डालें। दोनों स्थितियाँ में नाप समान होगा।
यदि ऊपरी भुजा की रेखा कोण मापक की रेखा तक नहीं पहुंचती है तो आप रेखा को बढ़ा सकते हैं। याद रखें कि रेखा का विस्तार करने पर भी कोण का नाप नहीं बदलता है। कोई भी कोण जो 90 डिग्री से कम होता है वह न्यून कोण कहलाता है। यह हमेशा 90 अंश के दाईं ओर होता है। अधिक कोण। आइए हम कोण मापक की संदर्भ रेखा और कोण की क्षैतिज भुजा को मिलाने का प्रयत्न करते हैं। कोण मापक के मध्य बिंदु और कोण के शीर्ष बिंदु को आपस में मिलाते हैं। अब कोण की दूसरी भुजा को देखें। यह भुजा कोण मापक में 90 डिग्री की बाईं ओर की संख्याओं को दर्शा रही है। संदर्भ रेखा से मेल खाती हुई कोण की यह भुजा दाईं ओर फैली हुई है। इस कारण हम कोण मापक की मध्य रेखा के दाईं ओर के नाप को पढ़ सकते हैं। कोण की भुजा द्वारा दर्शाई गई संख्या को पढ़ते हैं 130। अतः इस कोण की नाप 130 डिग्री यानी 130 अंश है। यदि वही कोण बाईं ओर से खुला हो तो आप कोण मापक की मध्य रेखा के बाईं ओर से नाप पढ़ सकते हैं। यदि ऊपरी भुजा की रेखा कोण मापक की रेखा तक नहीं पहुंचती है तो आप रेखा को बढ़ा सकते हैं। याद रखें कि रेखा का विस्तार करने पर भी कोण का नाप नहीं बदलता है। वह कोण जो 90 डिग्री से अधिक या बड़ा होता है उसे अधिक कोण कहते हैं। बच्चों, हम रोजमर्रा के जीवन में कोण कहाँ देखते हैं? सोचिए। हाँ, हम उन्हें तब देखते हैं जब हम रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलते हैं या खुली खिड़की को और थोड़ा खोलते हैं, पैसे का बटुआ खोलते हैं। इतना ही नहीं, घड़ी की सुइयां भी कोण बनाती हैं। कितना दिलचस्प है, है ना? हमने क्या सीखा? डिग्री को डिग्री के रूप में लिखा जाता है। कोण तीन प्रकार के होते हैं। समकोण, इस कोण का नाप हमेशा 90 अंश होता है। न्यून कोण, इस कोण का नाप हमेशा 90 से कम होता है। अधिक कोण, इस कोण का नाप 90 डिग्री से अधिक होता है। हम अपने चारों ओर बहुत सी वस्तुएं देखते हैं जो विभिन्न कोण बनाती है। स्वाध्याय। कोणों के नाप लिखिए। अधिक कोण, न्यून कोण, समकोण। निम्नलिखित के नाम बताइए। कोणों को नापने के लिए प्रयुक्त उपकरण। कोण के किनारे, किसी कोण की दोनों भुजाओं को मिलाने वाला बिंदु। कोण मापक के किनारे का आकार। कोण के नाप की।